नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए video में। दोस्तों, आज मैं आपको ATM pin Generate करना बताऊंगा। वैसे तो ATM pin Generate करने के कई ऑप्शन हैं, जैसे आप मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग या atm मशीन से ATM pin Generate कर सकते हैं, लेकिन आज मैं आपको WhatsApp से ATM pin Generate करना बताऊंगा। अगर आप WhatsApp से ATM pin Generate करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे मोबाइल नंबर को अपने फ़ोन की कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव कर लें। नंबर सेव करने के बाद आपको अपने WhatsApp से हाई टाइप करके सेंड करना होगा। जब आप पहली बार हाई टाइप करके सेंड करते हैं तो आपसे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। आप इंग्लिश या हिंदी में से किसी एक लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लें। ATM pin Generate करने के लिए video को पूरा देखें, तभी आप WhatsApp से ATM pin Generate कर पाएंगे। आपको एक बार फिर से हाई टाइप करके सेंड करना है। जब आप हाई टाइप करके सेंड करेंगे तो रिप्लाई में आपको एक लिंक रिसीव होगा। एक और बात आपको बता दें, WhatsApp से ATM pin Generate करने के लिए आपके बैंक अकाउंट और WhatsApp का मोबाइल नंबर सेम होना चाहिए। आगे के प्रोसेस के लिए लिंक पर क्लिक करें। अब आपको 4 डिजिट का एम पिन सेट करना है। कंफर्म करने के लिए आपको सेम पिन दोबारा से टाइप करके नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। एम पिन का यूज़ कहाँ करना है वो मैं आपको video में आगे बताऊंगा। अब आपको 4 डिजिट का टी पिन सेट करना है। कंफर्म करने के लिए सेम पिन दोबारा से टाइप करें। एम पिन और टी पिन सेम नहीं होना चाहिए। टी पिन एंटर करके टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करके सबमिट बटन पर क्लिक करें। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एम पिन और टी पिन सक्सेसफुली सेट हो गया है। ATM pin Generate करने के लिए WhatsApp से हाई टाइप करके सेंड करें। जो एम पिन आपने सेट किया था अब उस एम पिन का यूज़ करना होगा। स्क्रीन पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं। आपको लॉगिन विद एम पिन पर क्लिक करना है। अब आपको ऑथेंटिकेट एम पिन पर क्लिक करना है। एम पिन एंटर करके सबमिट बटन पर क्लिक करें। रिज्यूम टू यूवी कनेक्ट पर क्लिक करें। अब मेन मेन्यू पर क्लिक करें। इस स्क्रीन पर आपको थर्ड ऑप्शन कार्ड सर्विसेज को सेलेक्ट करना है। उसके बाद सेंड बटन पर क्लिक करें। अब कार्ड सर्विसेज पर क्लिक करें। इस स्क्रीन पर आपको third option green pin select करके सेंड बटन पर क्लिक करना है।
अब आपसे पूछा जाएगा क्या आप debit card का पिन सेट करना चाहते हैं। अगर आप पिन सेट करना चाहते हैं तो यस पर क्लिक करें। अब वैलिडेट कार्ड पर क्लिक करें। इस स्क्रीन पर आपके मोबाइल और debit card के लास्ट के फोर डिजिट दिखाई देंगे। आपको अपने debit card का एक्सपायरी मंथ और ईयर टाइप करना है। इसके अलावा आपको सीवीवी नंबर भी टाइप करना है। सीवीवी नंबर आपको debit card के बैक साइड में मिल जाएगा। सीवीवी नंबर थ्री डिजिट का होता है। डिटेल्स एंटर करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करें। एक बार फिर रिज्यूम टू यूवी कनेक्ट पर क्लिक करें। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी WhatsApp के मैसेज बॉक्स में टाइप करके सेंड बटन पर क्लिक करें। रिप्लाई में आपको एक लिंक रिसीव होगा, लिंक पर क्लिक करें। अब आपको फोर डिजिट का ATM pin सेट करना है। कंफर्म करने के लिए सेम पिन एंटर करें। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करके सबमिट बटन पर क्लिक करें। रिज्यूम टू यूवी कनेक्ट पर क्लिक करें। इस स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ATM pin सक्सेसफुली सेट हो गई है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।